दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों ऑनलाइन टेस्ट अपन ने स्टार्ट कर रखे थे और सीआरओ का आज टेस्ट हुआ है और अभी रिसेंटली सीआरओ के थ्योरी की क्लास भी हुई है। तो सीआरओ यानी कैथोड रे oscilloscope से संबंधित इस वीडियो में आपको कुल 30 प्रश्न सीखने को मिलेंगे। सभी क्वेश्चंस को लास्ट तक आप ज़रूर देखें। क्वेश्चन अच्छे लगे, एक्सप्लेन करने का तरीका पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को आगे इसे फॉरवर्ड ज़रूर करें। आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यदि आपने टेस्ट दिया है तो आप मिलान कर लीजिए कि कौन सा प्रश्न आपका गलत हुआ था और उसका सही उत्तर क्या है। अब तक टोटल 26 टेस्ट हो चुके हैं, सभी टॉपिक वाइज हुए हैं, बाई लैंग्वेज है हिंदी और इंग्लिश दोनों में। प्ले लिस्ट में जाकर के आप सभी 26 टेस्ट को भी ज़रूर देखें। चलिए दोस्तों क्वेश्चन से शुरू करते हैं। आज का अपना नंबर वन क्वेश्चन था कि सामान्यतः एक दोलनदर्शी क्या प्रस्तुत करता है या किसको रिप्रेजेंट करता है। दोस्तों जब थ्योरी की क्लास हुई तो मैंने आपको सबसे पहले बताया था एक सीआरओ में इनपुट सिग्नल हमेशा वोल्टेज होते हैं और वोल्टेज वर्सेज यानी वोल्टेज के सापेक्ष वो टाइम को ही लेता है, यानी समय और वोल्टेज में किस तरह से परिवर्तन होते हैं तो ये क्वांटिटी जिस राशि में परिवर्तन होती है उसको वो शो करता है। तो वोल्टेज समय के सापेक्ष कैसे परिवर्तित हो रहा है इसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम एक सीआरओ का उपयोग करते हैं। हालाँकि वर्तमान सीआरओ टेम्परेचर, ऑसिलेशन, करंट, इन सब पर नमी, इन सब पर भी ऑपरेट हो सकता है, क्योंकि वर्तमान में ट्रांसड्यूसर का उपयोग होता है और एक ट्रांसड्यूसर से हम इन सभी भौतिक राशियों को वैद्युतिक राशि में परिवर्तित कर भी सकते हैं। सेकंड अपना क्वेश्चन है कि एक सीआरटी पर कैथोड रे ट्यूब जो होती है सीआरओ में, उस पर फ्लोरसेंट मटेरियल की कोटिंग की जाती है, उसका कारण क्या है, यानी क्यों की जाती है। फ्लोरसेंट मटेरियल देखो जैसे ट्यूबलाइट में होता है ठीक उसी तरह से वहाँ भी होता है, प्रतिदीप्ति रसायन बोल सकते हैं अपन इसको, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं जो उस बीम से निकलते हैं, जब बीम से टकराते हैं तो इलेक्ट्रॉन की गति बहुत अधिक तीव्र होती है, इतनी शार्प उनकी गति होती है कि वो अल्ट्रावायलेट किरणें उत्पन्न करते हैं। अल्ट्रावायलेट किरणें जो होती है वो विजिबल नहीं होती है, यानी हम सीआरटी की स्क्रीन पर उसको देख नहीं सकते थे, इसलिए उन अल्ट्रावायलेट किरणों को विजुअल रेज में कन्वर्ट करने के लिए हम प्रतिदीप्ति रसायन की कोटिंग करते हैं। और यह रसायन जो होता है ये फास्फर होता है, यानी फास्फर की कोटिंग होती है।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि एक सीआरओ एसी वोल्टेज का मापन कौन सा करता है? सीआरओ एसी वोल्टेज को भी मापन कर सकता है, डीसी वोल्टेज को भी मापन कर सकता है, रिपल वोल्टेज का भी वो मापन कर सकता है, साथ ही वो समय और फ्रिक्वेंसी का भी मापन करता है। एसी में एक सीआरओ जब भी वोल्टेज का मापन करता है तो वो पीक टू पीक वैल्यू होती है और डीसी में वो डायरेक्ट आरएमएस वैल्यू होती है। अभी अपने क्वेश्चन का आंसर ए रहेगा, एक CRO peak to peak value का मेजर करता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन बीम जो होते हैं वो विक्षेपित होते हैं, किस डायरेक्शन में डेफ्लेक्ट होते हैं? तो देखो वो दो दिशाओं में डेफ्लेक्ट होते हैं जब भी टकराते हैं। दो डायरेक्शन कौन सी हुई इसकी? एक तो हो गई लेफ्ट राइट और दूसरी हो गई वर्टिकल और हॉरिजेंटल, यानी सॉरी ये वर्टिकल यानी ऊपर और नीचे, यानी ऊपर नीचे और दाएँ बाएँ, तो दो डायरेक्शन में वो जो है वो डेफ्लेक्ट होता है। अब वर्टिकल वाला जब आता है तो वो ऊपर नीचे विक्षेपित होता है और हॉरिजेंटल वाला जब आता है तो वो दाएँ बाएँ विक्षेपित होता है। क्वेश्चन का आंसर अपना बी रहेगा, टू डायरेक्शन, दो दिशाओं में होता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि सीआरओ में एक चक्र के बिंदुओं के बीच की दूरी, जिसको हम डिवीजन भी बोलते हैं, विभाजन बोलते हैं, वो 20 है और टाइम बेस की सेटिंग 0.5 मिली सेकेंड पर है। एक चक्कर का पीरियोडिक टाइम कितना होगा? देखो एक चक्कर का जब पीरियोडिक टाइम आपको कैलकुलेट करना हो तो बड़ा सिंपल फॉर्मूला है कि दी गई डिवीजन को टाइम बेस सेटिंग से मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। क्या फॉर्मूला होता है? Division into time base setting. देखो डिवीजन की वैल्यू है 20 और टाइम बेस की सेटिंग है 0.5 मिली सेकेंड। जब आप कैलकुलेशन करेंगे तो उत्तर आएगा 10 मिली सेकेंड, यानी एक चक्र में लिया गया समय कितना है? 10 मिली सेकेंड का समय लिया गया था। अपने इस प्रश्न का उत्तर बी रहेगा। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? ध्यान से सुनिएगा, सत्य कथन पूछा जा रहा है। स्टेटमेंट नंबर वन है कि सीआरओ की स्क्रीन पर साइन वेव वोल्टेज का निरीक्षण नहीं किया जा सकता, यानी sinusoidal voltage is not observed on the screen of CRO. और सेकंड स्टेटमेंट दिया कि ट्रेस पीरियड में समय के साथ वोल्टेज घटती है। देखो सत्य कथन के बारे में पूछ रहा है, ये दोनों ही स्टेटमेंट गलत हो गए, यानी दोनों ही स्टेटमेंट सही नहीं है। सीआरओ की स्क्रीन पर हम साइन वेव वोल्टेज को ऑब्जर्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी बात, ट्रेस पीरियड में जब समय बढ़ता है तो उसके साथ वोल्टेज बढ़ती है, रिट्रेस पीरियड में घटती है। ट्रेस पीरियड का मतलब होता है जब ऐसे साटूथ वेव ऊपर की ओर जाती है तो ये ट्रेस पीरियड कहलाता है। फिर वो घटती है थोड़े समय के लिए, ऑफ ब्लॉक टाइम भी आता है और फिर बढ़ना शुरू हो जाता है। तो ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक का ये जो समय है ये कहलाता है ट्रेस पीरियड, और इसमें समय के साथ वोल्टेज बढ़ती है। रिट्रेस पीरियड में समय के साथ घटती है। तो दोनों स्टेटमेंट गलत हो गए और हमें ये करना था कि सही कौन सा है, इसलिए ऑप्शन होगा बी, दोनों ही नहीं, यानी दोनों ही स्टेटमेंट सही नहीं हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीआरओ का कंट्रोल ग्रिड किसका बना होता है। सीआरओ में कंट्रोल ग्रिड जो है वो फर्स्ट होता है, पहले वाला ग्रिड होता है। वैसे तो कुल चार ग्रिड होते हैं, तो फर्स्ट जो ग्रिड होता है जी वन, इसको हम कंट्रोल ग्रिड बोलते हैं और ये निकिल का बना होता है। क्वेश्चन का आंसर अपना ए ऑप्शन रहेगा, कंट्रोल ग्रिड निकिल का होता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि सीआरओ इज सेम एज, यानी सीआरओ किसकी भांति है, किसके समान है। देखो सीआरओ में एक होता है कैथोड और एक होता है ग्रिड बोल दीजिए या कंट्रोल ग्रिड हम इसको बोल सकते हैं। उसके बाद में तीन होते हैं इसमें एनोड, हालांकि उनको भी हम जी टू, जी थ्री और जी फोर से ही दर्शाते हैं। यानी टोटल ओवरऑल अगर हम टर्मिनल्स की बात करें तो इसमें पांच सिरे होते हैं, इसलिए सीआरओ वाला उससे तुलना करें तो पेंटोड कहलाता है। उसमें भी पांच होते हैं तो पेंटोड के समान होता है। क्वेश्चन का आंसर अपना ए रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीआरओ के कैथोड पर कोटिंग किसकी होती है। देखो कैथोड जो होता है इसको हम हीटर के माध्यम से अप्रत्यक्ष हीटिंग देते हैं और ये इलेक्ट्रॉनों को तापीय उत्सर्जन करता है। तो इसके कैथोड पर बेरियम ऑक्साइड या स्ट्रोंशियम ऑक्साइड की एक परत चढ़ी होती है, जिससे इलेक्ट्रॉनों की जो उत्सर्जन क्रिया है वो और अधिक बढ़ जाती है। क्वेश्चन का आंसर डी रहेगा। अगला अपना क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा सीआरओ का भाग नहीं है। देखो सीआरओ में अटेन्यूएटर होता है, हिंदी में बोलते हैं क्षीणकारी, और इसका काम होता है सिग्नल की स्टेबिलिटी बढ़ाना और सिग्नल को मान में कम करना। अटेन्यूएट करने का मतलब होता है बाधित करना या कम करना। एम्पलीफायर भी होता है, इसका काम होता है सिग्नल को एम्पलीफाई करना यानी मान को बढ़ाना। अटेन्यूएटर और एम्पलीफायर दोनों का एक दूसरे का अपोजिट वर्क होता है। साटूथ जनरेटर भी होता है जो टाइम बेस्ड सिग्नल प्रदान करता है। ओसिलेटर का कोई काम नहीं है सीआरओ में, हालांकि सीआरओ को oscilloscope जरूर बोलते हैं हम, और इसका पुराना नाम ओसिलोग्राफ था, लेकिन ओसिलेटर नहीं है। ओसिलेटर बहुत अलग चीज़ होती है, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने के लिए सर्किट होता है। सी ऑप्शन रहेगा, ओसिलेटर सीआरओ का भाग नहीं है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि सीआरओ में सिंक्रोनाइजेशन से क्या मतलब होता है। देखो अल्टरनेटर का सिंक्रोनाइजेशन तो आपने सुना होगा, लेकिन सीआरओ में भी सिंक्रोनाइजेशन होता है। सीआरओ में दो तरह की तो इनपुट होती है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल।
और दूसरी इनपुट आती है साटूथ जनरेटर से, जिसको हम टाइम बेस्ड सिग्नल भी बोलते हैं। तो इस टाइम बेस्ड सिग्नल और वर्टिकल इनपुट दोनों में स्टेबिलिटी होना और स्थिरता होना अति आवश्यक होता है, अदरवाइज एक सीआरओ प्रॉपर वर्क नहीं करेगा। इन दोनों को स्थिर रखने के लिए सीआरओ में एक परिपथ का उपयोग करते हैं और उसको बोलते हैं ट्रिगर, जो इनके सिंक्रोनाइजेशन करने का काम करता है। यानी टाइम बेस्ड सिग्नल का वाई इनपुट, वाई जो होता है ये वर्टिकल होता है, वाई इनपुट के सापेक्ष से स्थिरता होना सीआरओ में सिंक्रोनाइजेशन कहलाता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है सीआरओ में लंबवत विचलन यानी वर्टिकल डेफ्लेक्शन आठ है और वोल्ट प्रति डिवीजन का मान पाँच वोल्ट पर है। डीसी वोल्टेज की गणना कीजिए। देखो डीसी वोल्टेज में गणना करने के लिए सिंपल क्वेश्चन होता है, वर्टिकल डेफ्लेक्शन की वैल्यू कितनी थी और वोल्ट प्रति डिवीजन का मान कितना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए। डेफ्लेक्शन का मान है आठ, वोल्ट प्रति डिवीजन का मान है पाँच, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे उत्तर आएगा चालीस वोल्ट। तो डीसी वोल्टेज की वैल्यूएशन कितनी आएगी, चालीस वोल्ट आएगी। क्वेश्चन का आंसर अपना ए होगा। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि सीआरओ में कैथोड का उष्मन कैसे किया जाता है, यानी कैथोड को हम कैसे गर्म करते हैं। हीटर होता है, हीटर उष्मा उत्पन्न करता है और उससे कैथोड गर्म होकर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करता है। डायरेक्ट कैथोड के पास कोई किसी प्रकार की सप्लाई या उष्मन नहीं होता है, इसलिए इस प्रकार के गर्म करने की विधि को हम इनडायरेक्ट हीटिंग यानी अप्रत्यक्ष उष्मन कहते हैं। यानी अप्रत्यक्ष रूप से गर्म किया जाता है, उसको सीधे सीधे रूप में गर्म नहीं किया जाता। अगला क्वेश्चन है कि सीआरटी पर जो फास्फर की कोटिंग होती है वो कहाँ होती है? केवल आंतरिक सतह पर होती है, केवल बाहरी सतह पर होती है, दोनों सतह पर होती है। तो सीआरटी पर फास्फर की कोटिंग का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य ये है कि जब इलेक्ट्रॉन विक्षेपित होते हैं तो जो अल्ट्रावायलेट किरणें उत्पन्न होती है उनको दृश्य किरणों में बदलना, और ये केवल आंतरिक सतह के लिए ही होता है, बाहर वाली सतह पर कोई कोटिंग की आवश्यकता नहीं होती है। जिस तरह से आपने देखा होगा fluorescent lamp, sodium vapour lamp, इनमें भी होता है। तो केवल आंतरिक सतह पर होती है, इनर सरफेस पर होती है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि सीआरओ में तुल्यकालन हेतु प्रयुक्त परिपथ क्या कहलाता है, यानी सीआरओ में सिंक्रोनाइजेशन के लिए हम सर्किट काम में लेते हैं जिसकी मैं अभी बात कर रहा था, और उस सिंक्रोनाइजेशन को ट्रिगर सर्किट के नाम से जानते हैं। ट्रिगरिंग हम तीन तरह से कर सकते हैं सीआरओ में, इंटरनल ट्रिगरिंग, एक्सटर्नल ट्रिगरिंग और लाइन ट्रिगरिंग।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, सीआरओ में साटूथ जनरेटर द्वारा उत्पन्न वोल्टेज को क्या कहा जाता है? साटूथ जनरेटर एक वोल्टेज उत्पन्न करता है जिसको रैंप वोल्टेज कहते हैं। टाइम बेस्ड सिग्नल उपयोग करते हैं, इसलिए इसको टाइम बेस्ड सिग्नल भी कहते हैं और इसको साटूथ सिग्नल के नाम से भी जाना जाता है। ऑल अबव इसका ऑप्शन रहेगा। क्वेश्चन का आंसर अपना डी रहेगा कि उपरोक्त सभी जो है ये सीआरओ में उत्पन्न वोल्टेज के नाम है। अगला क्वेश्चन है, सीआरओ में एक चक्कर के दो बिंदुओं के बीच की दूरी का डिवीजन 20 है और टाइम बेस की सेटिंग 0.5 मिली सेकेंड है, इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी? देखो फ्रीक्वेंसी के लिए आपको टाइम की गणना करनी पड़ेगी। ये सेम क्वांटिटी और सेम डेटा पहले आ चुके हैं, हमने टाइम कैलकुलेट किया था 10 मिली सेकेंड आया था, याद है कैसे किया था? दोबारा सुन लीजिए। Division into time base setting, यानी विभाजन को टाइम बेस सेटिंग से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, उत्तर आ जाएगा। 10 मिली सेकेंड का समय आया तो फ्रीक्वेंसी ज्ञात करने के लिए फॉर्मूला क्या है? वन अपॉन टाइम। तो एक बटा दस मिली सेकेंड है तो एक हज़ार हो जाएंगे, ऊपर जा कर के कैलकुलेशन करोगे सौ हर्ट्ज उत्तर आएगा। अपने इस क्वेश्चन का आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीआरटी की स्क्रीन पर कोटिंग किसकी की जाती है? तो फास्फर की कोटिंग होती है, शायद इस बात करने की जरूरत ही नहीं है, केवल आंतरिक सतह पर होगी। पराबैंगनी किरणों को दृश्य किरणों में बदलना इसका उद्देश्य होता है। अगला क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन बीम की फोकसिंग करने की कितनी विधियां? दो विधियां होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक विधि से भी कर सकते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक विधि से भी कर सकते हैं। क्वेश्चन का आंसर अपना सी रहेगा, both A and B. Next question है कि सीआरओ क्या है? एक फास्ट एक्स वाई प्लोटर होता है, यानी एक्स और वाई दोनों पर जब इसके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल इनपुट प्रदान किए जाते हैं तो ये प्लॉट तैयार करता है और फास्ट है, बहुत तीव्र गति से ऑपरेट होता है। बी ऑप्शन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीआरटी के डेफ्लेक्शन प्रणाली में प्लेटें कितनी होती है? तो दो प्लेट होती है, कौन कौन सी? वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। देखो वैसे तो चार होती है, दो वर्टिकल और दो हॉरिजॉन्टल, लेकिन ओवरऑल कंपैरिजन में यही आता है कि एक वर्टिकल के लिए होती है, एक हॉरिजॉन्टल के लिए होती है। तो दो प्लेटें होती है, कौन कौन सी? Vertical deflection plate, horizontal deflection plate. अगला क्वेश्चन है कि सीआरओ का कार्य सिद्धांत क्या है? तो तापीय उत्सर्जन होता है, थर्मो इमिशन इंग्लिश में बोलते हैं इसको, क्योंकि सीआरओ में जब ये गर्म होता है तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करता है। ये इलेक्ट्रॉन एक कंट्रोल ग्रिड में यानी एक बहुत छोटे होल में से गुजारे जाते हैं, जहां से उसकी तीव्रता बढ़ाई जाती है प्री एक्सेलरेटिंग एनोड के माध्यम से। उसके बाद में फाइनल एक्सेलरेटिंग एनोड आता है जो उसको और अधिक तीव्रता या गति प्रदान कर देता है। ए उत्तर रहेगा, तापीय उत्सर्जन कहलाता है। अगला क्वेश्चन है कि सीआरओ में फोकसिंग ग्रिड किसे कहते हैं? तो अब सुन लीजिए ध्यान से, सीआरओ में एक कैथोड होता है और चार होते हैं grid, G one, G two, G three और जी फोर। ठीक है, कैथोड सबसे पहले जो अप्रत्यक्ष हीटिंग के माध्यम से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन करता है। उसके बाद में जो फर्स्ट जी वन आता है ये कहलाता है कंट्रोल ग्रिड। क्या बोलते हैं इसको? Control grid. ये एक तरह से उत्सर्जित प्रकाश को नियंत्रित करता है, या यूँ कहें कि इलेक्ट्रॉन की उत्सर्जन मात्रा को नियंत्रित करता है। जी टू जो होता है इसको बोलते हैं प्री, प्री एक्लेरेटिंग एनोड, और ये G two, G three, G four इन तीनों को एनोड ही कहते हैं। और जो कैथोड होता है वो नेगेटिव होता है, तीनों एनोड पॉजिटिव होते हैं, जबकि कंट्रोल ग्रिड भी नेगेटिव ही होता है। और जी थ्री जो होता है ये फोकसिंग ग्रिड के नाम से जाना जाता है, और जी फोर जो होता है ये फाइनल एक्लेरेटिंग एनोड के नाम से जानते हैं। एक्लेरेशन का मतलब होता है त्वरण, यानी वेग में परिवर्तन करना, तो ये और ज़्यादा वेग को बढ़ा देते हैं जिससे स्क्रीन पर वो तीव्रता से टकराते हैं। तो फोकसिंग ग्रिड जी थ्री होता है, ठीक है। दोबारा सुन लीजिए, जी वन कंट्रोल ग्रिड होता है, जी टू प्री एक्लेरेटिंग एनोड होता है, जी थ्री फोकसिंग ग्रिड होता है या एनोड होता है, और G three final accelerating anode होता है। और G two, G three, G four ये तो पॉजिटिव होते हैं, और जी वन जो होता है ये नेगेटिव होता है, कैथोड भी नेगेटिव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से असत्य कथन कौन सा है। गलत स्टेटमेंट की पहचान करनी है। फर्स्ट स्टेटमेंट है कि C R O micro second को प्रदर्शित नहीं कर सकता, तो यही स्टेटमेंट एक तो गलत हो गया। C R O micro second, nano second, pico second तक को भी डिस्प्ले कर सकता है, ये ध्यान रखें। ये तो माइक्रो सेकंड की बात ही कर रहा है, यानी टेन की पावर माइनस सिक्स, जबकि सी आर ओ से नैनो सेकंड और पिको सेकंड तक को भी हम डिस्प्ले करवा सकते हैं। सेकंड स्टेटमेंट दिया कि सी आर टी जो है ये सी आर ओ का हार्ट कहलाता है, कैथोड रे ट्यूब को कैथोड रे ऑसिलोस्कोप का हृदय कहा जाता है, तो ये स्टेटमेंट सही हो गया। तो गलत स्टेटमेंट की यदि बात मैं करूं तो स्टेटमेंट वन जो है वो गलत है, यानी सी ऑप्शन रहेगा, ओनली वन, केवल एक नंबर स्टेटमेंट जो है वो गलत है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि सामान्यतः एक सीआरओ क्या है। देखो सीआरओ एक तरह से वोल्ट मीटर ही है, क्योंकि वोल्टेज डिस्प्ले करने के लिए, वोल्टेज मेजर करने के लिए इसका उपयोग करते हैं। इनपुट सिग्नल भी इसमें वोल्टेज ही होता है, समय के साथ वोल्टेज में कितने परिवर्तन हुए ये देखा जाता है, यानी सीआरओ बेसिकली जनरली एक वोल्ट मीटर ही होता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि कंट्रोल ग्रिड की बाइसिंग कैसी होती है। तो कंट्रोल ग्रिड जो होता है वो फर्स्ट होता है जी वन और ये नेगेटिव बाइसिंग वाला होता है। एनोड जो तीनों होते हैं वो पॉजिटिवली बाइसिंग वाले होते हैं। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि सीआरओ में फर्स्ट ग्रिड को क्या कहा जाता है। तो ये तो जी वन की बात कर रहा है तो कंट्रोल ग्रिड ही होता है, और जी टू प्री एक्लेरेटिंग होता है, जी थ्री फोकसिंग और जी फोर एक्लेरेटिंग होते हैं, यानी G one, G two, G three, G four और एक होता है कैथोड, इसलिए सीआरओ को पेंटोड भी बोलते हैं।
नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि सीआरटी के पर्दे पर इलेक्ट्रॉन किरणों के विचलन की गति को हम स्वीप कहते हैं, स्वीप गति के नाम से वो जाना जाता है। पर्दे पर जब इलेक्ट्रॉन डिफ्लेक्ट करते हैं तो उसको स्वीप कहा जाता है, ए ऑप्शन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीआरओ का उपयोग हम किसके मापन के लिए कर सकते हैं? तो AC DC voltage, frequency, time period, ripple voltage, इन सब के लिए हम सीआरओ का उपयोग कर सकते हैं। क्वेश्चन का आंसर अपना डी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीआरओ में लंबवत विचलन आठ और वोल्ट प्रति डिवीजन की सेटिंग पाँच पर है, एसी आरएमएस वोल्टेज की गणना कीजिए। देखो, जब यही सेम क्वेश्चन पहले डीसी के लिए आया था और वहाँ पर हमने सीधे सीधे मल्टीप्लाई किया तो उत्तर आ गया। यहाँ पर जब हम सीधे सीधे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 40 वोल्ट जो आएगा ये एसी की पीक टू पीक वैल्यू आएगी। इसकी पीक वैल्यू ज्ञात करने के लिए दो का भाग देंगे, 20 वोल्ट शिखर मान हो गया। अब शिखर मान से आरएमएस मान ज्ञात करने के लिए 0.707 से इसको मल्टीप्लाई करना है, उत्तर आएगा 14.14 वोल्ट। बस दोस्तों ये थे थर्टी क्वेश्चन सीआरओ से संबंधित। यदि क्वेश्चन अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों को भी आगे फॉरवर्ड इसे ज़रूर करना। आप यदि चैनल पर नए आए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।